दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स का प्रीव्यू, जो मैच है fan code E C S T ten Stockholm की UME vs SMI के बीच की मैच की तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स हमको देख लेनी है, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने आपको मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया, इन दोनों के बीच लगातार दो घंटे के अंतर से दो मैचेस है, तो ये वीडियो दोनों मैचेस के लिए रहेगा दोस्तों। लेकिन अभी हमें पहले मैच पर क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो कोई बात नहीं, टेंशन मत लीजिएगा। आपको नीचे जो क्रिएटर और टीम का ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किसको नहीं लेना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाना है, ये सब बातें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों फिर से एक बार वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि अगर अपने आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर नहीं करते और वीडियो को शुरू करते हैं my team पर क्लिक करके, और पहली टीम का प्रीव्यू मैं आपको करके दिखा देता हूँ। दोस्तों एक टीम यहाँ पे एक टीम एक ही मैच, एक या दो मैचेस खेली है, तो एक टीम सिर्फ एक कोई एक भी मैच नहीं खेली है, तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, लेकिन फिर भी सोच समझकर अपनी अर्निंग लगाइएगा। ऑफकोर्स यहाँ पे हम पहले तो कीपिंग की बात कर लेते हैं, तो एस सिंह को मैंने लिया है, इन्होंने पहले मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया था, तो इसीलिए इनको मैंने इस टीम में ले लिया है। तो कुल मिला के अच्छे प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इनको अपने टीम में ले सकते हैं। अगर बैटिंग की बात करें तो एस माफ़ कीजिएगा डी लखानी को लिया है, एस काकलीज को लिया है और ए बाजवा को लिया है। ए बाजवा भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, पिछले कुछ दिनों से काफ़ी लीग्स में खेल रहे हैं, तो इनको भी लिया है मैंने। अगर बात करें ऑलराउंडर की तो एस काले को ले रहा हूँ, उसके बाद जी मनवाल मनवालन को ले रहा हूँ, उसके बाद जे मोहिस मोहसिन को ले रहा हूँ और एस पांडे को ले रहा हूँ। तो इस तरह से इस टीम में मैं चार ऑलराउंडर के साथ जाने वाला हूँ, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिल सके, क्योंकि आप सबको पता है चार ऑलराउंडर लेने के बाद आपको ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, डबल पॉइंट दे सकते हैं। तो इसीलिए ज़्यादा ऑलराउंडर मैंने पहली टीम में ले लिए, तो आप ज़रूर इसी तरह से टीम बनाइएगा दोस्तों। अगर बात करें गेंदबाजी की तो सी शेलार को ले रहा हूँ, ए डोंगारे को ले रहा हूँ और ए हुसैनी को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से ये तीन गेंदबाज भी अच्छे खासे, ज़रूर आप इन तीनों को अपनी टीम में ले सकते हैं, आप पर उन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं।
तो देख सकते हैं दोस्तों कुल मिला के अच्छी खासी टीम बन चुके हैं, जिसमें से कुछ लोगों मतलब कुछ प्लेयरों ने पहली मैच में ठीक ठाक अच्छा परफॉर्मेंस भी किया है, ठीक ठाक भी परफॉर्मेंस किया है और एक टीम के प्लेयर जो है मुझे इंटरनेट पर रिसर्च करके लेने पड़े थे। तो कुल मिला के टीम अच्छी खासी कॉम्बिनेशन काफ़ी बढ़िया बन चुका है। ऑफकोर्स आप इसे ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, दोनों लीग के लिए आप अपने अनुसार इस टीम को यूज़ कर सकते हैं। आप अगर ग्रैंड लीग जीतना चाहते हैं तो ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिए, स्मॉल लीग जीतना चाहते हैं तो स्मॉल लीग के लिए कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। दोस्तों अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो ऑफकोर्स आपको पता होगा कि मैं पहली टीम जनता जनार्दन के साथ जाता हूँ, तो इस काले को सबसे ज़्यादा लोगों ने एज अ कैप्टन प्रेफर किया है, तो वही एस काकलीज को सबसे ज़्यादा लोगों ने वाइस कैप्टन प्रेफर किया है। तो इसीलिए ये पहली जोड़ी मैं इसी तरह से रखूँगा ताकि अगर ये सच में दोनों अच्छे परफॉर्मेंस करें तो आपको फ़ायदा हो, नुकसान ना हो। अगर हम नहीं लगाते हैं और ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो नुकसान हमें हो सकता है। तो इसीलिए पहली टीम में मैं वही करूँगा, दूसरी और तीसरी टीम में मैं आपको अलग कप्तान और वाइस कैप्टन ज़रूर दिखाऊंगा। तो दोस्तों इस टीम को फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, आप अपने अनुसार इस टीम को यूज़ कीजिएगा। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। चलिए दोस्तों दूसरी टीम की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कीपिंग में चेंज कर लिया है दोनों, मतलब पहली टीम में तो एस सिंह को तो लिया था लेकिन उनको तो ले ही रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे एम मुस्तफ़ा, जी हाँ दोस्तों काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, काफ़ी बढ़िया खेलते हैं क्रिकेट, बैटिंग अच्छी कर सकते हैं, कीपिंग भी अच्छी है उनकी, तो इनको ज़रूर लीजिएगा दोस्तों। उसके बाद मैंने चार बल्लेबाजों को लिया, आर ढागे को ले रहा हूँ, डी लखानी को ले रहा हूँ, एस काकलीज को ले रहा हूँ और ए बाजवा को वापस इस टीम में ले रहा हूँ। तो इसी तरह से ये चार बल्लेबाज ज़रूर लीजिएगा। उसके बाद मेरे पास एस काले और जी मालवान को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया एज अ ऑलराउंडर। ये दोनों भी काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है और बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, तो इसीलिए मैंने ज़्यादा रिस्क नहीं लिया, इन दोनों को अपनी टीम में रहने दिया है। गेंदबाजी की बात करें तो सी शेलार है, ए हुसैन और एस हुसैन, इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाजों को मैंने ले लिया है। ये भी अच्छे खासे विकेटें ले सकते हैं दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों को अपनी टीम में शामिल करेंगे तो फ़ायदा हो सकता है। हो सकता है आपको ये ग्रैंड लीग जिता दे या ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर करा सकते हैं। तो दोस्तों कुल मिलाकर टीम बढ़िया बनी है, संतुलित टीम बनी है। इस टीम को मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रीफर करूंगा ग्रैंड लीग के लिए, क्योंकि थोड़े अलग प्लेयर मैंने यहाँ पे लिए हैं जिसमें मतलब गुंजाइश होती है कि थोड़ा रिस्की साबित हो, लेकिन हम इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं कि आप यूज़ ही नहीं कर सकते, ज़रूर यूज़ कर सकते हैं स्मॉल लीग के लिए भी, पर थोड़ा सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। लेकिन ग्रैंड लीग के लिए आपको काफ़ी ज़बरदस्त और बेहतर टीम मिली है, आप ज़रूर इस टीम से भी ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग पक्का कर सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे इस तरह से मैंने टीम बनाई है। अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो जी मालवान को मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया, ए भाजवा को वाइस कैप्टन बनाया। दोस्तों एक काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकता है। तो एक काफ़ी अच्छा बैट्समैन है जो कि काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग कर सकता है, तो आप ज़रूर इन दोनों के साथ जा सकते हैं एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन, इनको चूज़ कर सकते हैं, कोई रिस्क नहीं है दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। तो कुल मिला के दूसरी टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है, काफ़ी खतरनाक बन चुकी है और ज़रूर आपको इसको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव क्लोज कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ, वो तो इससे भी ज़्यादा अच्छी टीम बनी है। तो दोस्तों हाँ, मैंने इस टीम में ज़्यादा रिस्क लिया है, तीसरी जो आखिरी टीम है, क्योंकि मैं आपको ग्रैंड लीग जिताने के लिए सोच रहा हूँ, तो आपको ग्रैंड लीग जिताने में थोड़ा रिस्क तो लेना ही होगा। अगर बात करें तो एम मुस्तफ़ा को मैंने लिया है एज ए विकेट कीपर, हाँ इनका पहला ही मैच रहने वाला है आज का, तो इसीलिए मैंने इनको ले लिया है। अगर बात करें तो डी लखानी, एस काकलीज, ए भाजवा और ए अशरफुल, ये भी एक यहाँ पर थोड़ा अच्छे प्लेयर है, थोड़े रिस्की है लेकिन अच्छे प्लेयर है दोस्तों, बैटिंग काफ़ी बढ़िया कर सकते हैं, तो आप इनको एक टीम में कम से कम ज़रूर ले सकते हैं ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, इनकी वजह से आपके ट्रंप कार्ड साबित हो सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर एक चेंज मैंने बैटिंग में भी कर लिया है, कीपिंग में भी मैंने चेंज कर लिया। उसके बाद मैंने यहाँ पे ऑलराउंडर्स में भी देख सकते हैं, एस काले को लिया, जे मोहसिन को ले रहा हूँ, ए एस हंगार के अंकारे को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इनको भी अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, इस टीम में मैं ज़रूर ले लूँगा, क्योंकि दोस्तों प्लेयर अच्छे हैं, आपको फ़ायदा भी करा के दे सकते हैं। तो थोड़ा रिस्क लेना चाहिए दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए, अगर आप टीम लगाते हैं तो थोड़ा रिस्क लेना चाहिए, ताकि ये अगर मतलब जो हम रिस्क रिस्की प्लेयर लेते हैं वो अगर अच्छा खेले तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है और इनकी वजह से ही हम ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, हमारे ट्रंप कार्ड साबित हो सकते हैं। तो इसीलिए मैंने थोड़ी हटके टीम बनाई दोस्तों। उसके बाद कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो एस्काकलिच को कैप्टन बना रहा हूँ और मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों, बैटिंग बढ़िया कर सकते हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से कर सकते हैं। और मुस्तफ़ा तो एज अ विकेट कीपर भी रहेंगे दोस्तों, तो हो सकता है ये हमें ज़्यादा एक्स्ट्रा पॉइंट दे सके, बैटिंग में तो देंगे लेकिन कीपिंग के, स्टंपिंग में, रन आउट में या कैचिंग में भी एक्स्ट्रा पॉइंट हमें दे सकते हैं और कभी-कभी ये पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे इनको वाइस कैप्टन बनाना फ़ायदेमंद रह सकता है। दोस्तों आपको ज़रूर कहूँगा कि इस टीम को आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि थोड़ी रिस्की टीम है। मैंने थोड़े हटके प्लेयर लिए हैं जो कि अगर खेल गए तो काफ़ी बढ़िया रहेंगे दोस्तों, आपके लिए ग्रैंड लीग जिताने वाली टीम बनने वाली है, या फिर अगर फेल हो गए तो थोड़ा मुश्किल हो सकता है। इसीलिए ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा।
का कुल मिला के टीम अच्छी बनी है ग्रैंड लीग के लिए, तो इस टीम को भी क्लोज करते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, आपको अगर लगता है कि इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए, कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है, तो आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो आई होप आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो मोस्टली चांसेस तो है कि चेंजेस रहेंगे थोड़े, तो वो चेंजेस आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया गया है और किसको उनकी जगह पे आप किसे ले सकते हैं। साथ ही साथ कुछ भी और भी अपडेट रहते हैं मैच की या किसी और की भी, तो वो भी आपको मैं बता सकूँ। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते रहे, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय, टेक केयर।